नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक अलग तरह की आज जानकारी लेकर के। जी हाँ, वैसे तो आप हमारे चैनल्स पे सुनते रहते हैं कि हम रेमेडीज़, होममेड रेमेडीज़ के द्वारा आप सभी को इलाज बताते रहते हैं या फिर स्वास्थ्यवर्धक फ़ायदे बताते रहते हैं कि किन चीज़ों को खाएंगे तो कैसे ठीक होंगे। लेकिन आज की जो जानकारी है वो थोड़ा इससे हट के है, अलग है। हाँ, इसका भी पर्पस वही है, उद्देश्य वही है कि आप बगैर दवा कराए खुद ब खुद घर पे कुछ एक बीमारियों को कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि स्वस्थ रहना बेहद ज़रूरी है। हम सभी जानते हैं कि स्वास्थ्य की क्या उपयोगिता है किसी के भी जीवन में। स्वस्थ रहना बेहद ज़रूरी है और स्वस्थ रहने के लिए कुछ एक चीज़ें करनी ही पड़ती हैं। कई बार क्या होता है कि आ, किसी की शादी में गए, फंक्शन में गए, लेट हो ही जाता है और जब लेट होता है तो हमारा सोने का टाइम भी बदल जाता है, जिसकी वजह से नींद अच्छे से पूरी नहीं होती है। या फिर बहुत लोगों को आदत ही होती है कि सूर्योदय के बाद नींद खुलती है उनकी, यानी कि आँख खुलती है। ऐसे लोगों को अक्सर माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि आधे सर का दर्द, हिंदी में कहते हैं अधकपारी, यानी कि माइग्रेन से वो पीड़ित हो जाते हैं। फिर उनको समझ में नहीं आता है कि आखिर इससे निजात कैसे पाई जाए। बहुत दर्द होता है और ऐसे में ऑफिस जाने का टाइम भी रहता है सुबह सुबह, फिर वो समझ में नहीं आता है कि करना क्या है। तो इसके लिए एक बेहद ही सस्ता कहें, जिसमें कि एक पैसा आपका नहीं लगना है, बस कुछ वक्त लगेगा आपका, और सही ढंग से आप इस विधि को अपनाएंगे तो आपके आधे सर का दर्द या फिर सर दर्द, कैसा भी सर दर्द हो, वो दूर हो जाएगा, राहत मिलेगी आपको तात्कालिक। हाँ, अगर रेगुलर का है तो सबसे पहले तो आप अपनी हैबिट को बदलिए, कोशिश करें आप कि सूर्योदय से पहले जग जाएं। सूर्योदय के बाद में जगना हानिकारक हो ही जाता है, इसीलिए कोशिश करनी चाहिए कि जब भी हम जगें तो सूर्योदय से पहले ब्रह्मा मुहूर्त में ही जग जाना चाहिए। और रात को सोने का आप नौ, साढ़े नौ, दस, हार्डली साढ़े दस शहरीकरण है तो आप सो जाएं तो आपके लिए सबसे बेहतर होता है। आप दस के बाद सोते हैं तो यानी कि आप खुद ब खुद बीमारियों को न्योता देते हैं। शरीर को अनकंडीशनल बनाए रखने के लिए आप खुद जिम्मेदार होते हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि अगर आपके सर में दर्द है तो कैसे दूर करेंगे। आपको करना क्या है कि अपने दाएं हाथ के अंगूठे और तर्जनी के बीच में जो गैप है उसमें मांस होता है। इस मांस को आपको बाएं हाथ के अंगूठे और तर्जनी उंगली से दबा करके दो से तीन मिनट तक रखना है। सॉफ्ट हैंड से आपको इसको दबाना है, थोड़ा थोड़ा प्रेस करना है इसको। एक्यूप्रेशर, जी हाँ, आज का हमारा ये जो टॉपिक है इसी से रिलेटेड है, एक्यूप्रेशर के बारे में। हमारे अंग जो होते हैं, कहीं भी बॉडी में पेन हो या कई तरह की बीमारियों का इलाज एक्यूप्रेशर के द्वारा किया जाता है, तो उसी में से ये एक है कि आपको सर दर्द हो रहा है तो आप अंगूठे और तर्जनी उंगली के बीच में जो मांस होता है इसको दबा के रखें। इसको दबाने में एक सावधानी होती है कि आप इसको ना बहुत तेज़ी से दबाएं और ना ही बहुत सॉफ्ट दबाएं, हल्के हल्के हाथ से इसको प्रेषित करते रहें ताकि यहाँ से जो नस होती है वो कनेक्टेड होती है आपके दिमाग से, माइंड से, यानी कि सर से, वो आपको धीरे धीरे राहत देने लगेगी। चलिए एक और आज के एपिसोड में हम आपको बता देते हैं, कई बार क्या होता है कि जब हम इंटरव्यू देने कहीं जाते हैं या फिर स्टेज परफॉर्मेंस करने जाते हैं या कोई भी ऐसा कार्य जिसमें कि बड़े लोग हों या फिर बहुत ज़्यादा लोग हों, उनके सामने बोलना हो, फॉर एग्जांपल क्लास में हमें बोलना हो, स्पीच देनी हो, तो हमारा नर्वस सिस्टम जो है एक्टिव हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा माइंड शांत नहीं होता है, तो हम फोकस नहीं कर पाते हैं कि हमें कैसे बोलना है, क्या-क्या बोलना है, चीज़ें याद नहीं रहती हैं। तो इस नर्वसनेस को कंट्रोल करने के लिए एक बेहद ही साधारण और सिंपल तरीका है। आप अपने बाएं हाथ के अंगूठे को बाहर निकालिए, अपने मुंह के पास ले जाइए और उससे फूंक मारिए उस पर। आप ऐसा तीन चार मिनट तक लगातार कीजिए, अंगूठे पर फूंक मारते रहिए। इससे क्या होगा, धीरे-धीरे आपके शरीर में एक पॉजिटिव एनर्जी संचारित होने लगेगी और आप देखेंगे कि कुछ देर में आप शांत होते जाएंगे, आपका दिमाग शांत होता जाएगा। और कैसी भी परिस्थिति हो, अगर आपका दिमाग एक्टिव मोड में है, आपका मन, चित्त, दिमाग शांत है, तो आप अपना शत प्रतिशत दे पाएंगे। क्या होता है कि कई बार बच्चे देखे होंगे आपने जिनमें काबिलियत बहुत होती है, लेकिन ऐन वक्त पर वो परफॉर्म नहीं कर पाते हैं जितनी कि उनसे उम्मीद की जाती है। तो ये इसी वजह से होता है क्योंकि नर्वस सिस्टम जो है बहुत डिस्टर्ब करता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए ये बहुत ही साधारण और अच्छा तरीका है। वैसे तो कहते हैं कि इंटरव्यू पे जाने से पहले एक गिलास पानी पी लीजिए ठंडा, ये भी बहुत बेहतर उपाय है। लेकिन मान लीजिए पानी वहाँ पे ना पीना हो या ना हो, तो ये सबसे सिंपल तरीका है। बाएं हाथ के अंगूठे पर फूंक मारिए एक से डेढ़ मिनट तक, आप देखेंगे कि आपका शरीर खुद ब खुद शांत हो जाएगा, आप अपने कार्य को सही ढंग से कर पाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।